Bullish flag chart pattern एक तकनीकी विश्लेषण का पैटर्न है जो एक मजबूत अपट्रेंड के बाद एक कंसोलिडेशन, समेकन चरण को दर्शाता है। यह पैटर्न बताता है कि प्राइस थोड़ी रुकावट के बाद फिर से अपट्रेंड की ओर बढ़ सकती है। Formation flagpole initial move bullish flag pattern एक मजबूत अपट्रेंड से शुरू होता है, जिसे flagpole कहा जाता है। इस अपट्रेंड में प्राइस तेजी से बढ़ती है और एक महत्वपूर्ण ऊंचाई पर पहुंचती है। यह flagpole प्राइस के मूवमेंट की शुरुआत होती है और यह दर्शाती है कि मार्केट में खरीदारी का दबाव बहुत ज्यादा है। एग्जाम्पल, मान लीजिए एक स्टॉक की कीमत एक सौ रुपये से एक सौ पचास रुपये तक बढ़ती है। यह पचास रुपये की बढ़त flagpole होगी। Flag कंसोलिडेशन flagpole के बाद प्राइस थोड़ी देर के लिए कंसोलिडेट करती है। यह कंसोलिडेशन एक समानांतर चैनल में होती है, जिसे Flag कहा जाता है। इस दौरान प्राइस एक सीमित रेंज में उधर-उधर होती है और वॉल्यूम घट सकता है। फॉर्मेशन Flag आमतौर पर एक समानांतर चैनल या थोड़ा ढलान वाली रेंज में होता है। कंसोलिडेशन की यह अवधि सामान्यतः कुछ दिनों से लेकर कुछ हफ्तों तक हो सकती है। Breakout breakout point flag के समाप्त होने के बाद प्राइस चैनल की ऊपरी सीमा को पार करती है। यह ब्रेकआउट पॉइंट होता है जहां ट्रेंड फिर से तेजी से शुरू होता है। कंफर्मेशन ब्रेकआउट के समय वॉल्यूम का बढ़ना महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि यह पुष्टि करता है कि ब्रेकआउट मजबूत है और प्राइस तेजी से बढ़ सकती है। साइकोलॉजी flag pattern के दौरान मार्केट में प्राइस की अस्थिरता होती है, लेकिन प्राइस सामान्यतः एक सीमित सीमा में रहती है। यह दिखाता है कि निवेशकों में एक तरह का असमंजस है या प्राइस थोड़ी देर के लिए स्थिर हो रही है। हालांकि इस दौरान मूल ट्रेंड की ताकत अभी भी बरकरार रहती है। वॉल्यूम Flag के दौरान वॉल्यूम आमतौर पर घटता है। इसका मतलब है कि कंसोलिडेशन के समय ट्रेडिंग एक्टिविटी कम होती है। ब्रेकआउट के समय वॉल्यूम में वृद्धि होती है, जो इस बात की पुष्टि करती है कि तेजी का ट्रेंड फिर से शुरू हो सकता है। एंट्री जब प्राइस Flag की ऊपरी सीमा को तोड़ती है, तब इसे ब्रेकआउट माना जाता है। इस समय पर ट्रेडर्स अपनी एंट्री लेते हैं। स्टॉप लॉस स्टॉप लॉस आमतौर पर Flag के निचले हिस्से के नीचे रखा जाता है। कुछ ट्रेडर्स इसे flagpole के आधार पर भी रख सकते हैं। इसका उद्देश्य संभावित नुकसान को सीमित करना होता है। टारगेट लक्ष्य को flagpole की लंबाई के बराबर मापा जाता है। इसका मतलब है कि ब्रेकआउट के बाद प्राइस उतनी ही दूरी तय करेगी जितनी flagpole की लंबाई है।
उदाहरण, यदि flagpole की लंबाई 50 पॉइंट्स है तो ब्रेकआउट के बाद संभावित लक्ष्य भी 50 पॉइंट्स का होगा। How it works. Strength before consolidation. Bullish flag pattern की शुरुआत एक मजबूत अपट्रेंड से होती है, जो यह दर्शाता है कि मार्केट में खरीदारी का दबाव बहुत अधिक है। इस अपट्रेंड को flagpole के रूप में जाना जाता है। कंसोलिडेशन फेज। flagpole के बाद प्राइस एक सीमित रेंज में कंसोलिडेट करती है। इस दौरान निवेशक और ट्रेडर्स मार्केट की दिशा के लिए इंतजार कर रहे होते हैं। कंसोलिडेशन के दौरान वॉल्यूम आमतौर पर घटता है, जो दर्शाता है कि यह एक अस्थायी रुकावट है और ट्रेंड की ताकत बनी हुई है। Breakout and continuation. Consolidation के बाद जब प्राइस Flag की ऊपरी सीमा को पार करती है तो यह ब्रेकआउट का संकेत होता है। ब्रेकआउट के समय वॉल्यूम में वृद्धि मार्केट की ताकत को दर्शाती है और यह संकेत देती है कि अपट्रेंड जारी रह सकता है। Example in action. एक इनिशियल अपट्रेंड स्टॉक एक सौ रुपये से एक सौ पचास रुपये तक बढ़ता है, जो flagpole का गठन करता है। दो कंसोलिडेशन। प्राइस एक सौ पचास रुपये से एक सौ चालीस रुपये तक कंसोलिडेट करती है और एक समानांतर चैनल बनाता है। तीन ब्रेकआउट। प्राइस एक सौ चालीस रुपये से ऊपर जाती है और एक सौ साठ रुपये तक पहुंच जाती है। ब्रेकआउट के समय वॉल्यूम बढ़ जाता है, जो पुष्टि करता है कि ट्रेंड मजबूत है और प्राइस आगे बढ़ सकती है। चार टारगेट। ब्रेकआउट के बाद टारगेट को flagpole की लंबाई के बराबर मापा जाता है। यदि flagpole की लंबाई पचास रुपये थी तो संभावित टारगेट प्राइस एक सौ साठ रुपये, ब्रेकआउट पॉइंट प्लस पचास रुपये दो सौ दस रुपये होगा। Bullish Flag chart pattern का एक उदाहरण, हम एक काल्पनिक स्टॉक का उपयोग करेंगे। मान लीजिए हम एबीसी स्टॉक पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। Flagpole फॉर्मेशन। मान लीजिए कि एबीसी स्टॉक की कीमत दो सौ रुपये से तीन सौ रुपये तक बढ़ जाती है। यह एक सौ रुपये की वृद्धि को flagpole के रूप में जाना जाता है। इस दौरान प्राइस में एक मजबूत और स्थिर अपट्रेंड देखा जाता है। Flag फॉर्मेशन। flagpole के बाद प्राइस तीन सौ रुपये से दो सौ सत्तर रुपये तक गिरती है और एक समानांतर चैनल में कंसोलिडेट करती है। प्राइस दो सौ सत्तर रुपये और दो सौ पचासी रुपये के बीच हिलती रहती है और यह कंसोलिडेशन एक Flag का रूप ले लेती है। इस दौरान वॉल्यूम में कमी देखी जाती है। ब्रेकआउट फॉर्मेशन। Flag की ऊपरी सीमा को प्राइस दो सौ पचासी रुपये को तोड़ते हुए प्राइस फिर से तेजी से बढ़ने लगती है। यह ब्रेकआउट पॉइंट है जहां ट्रेडर्स आमतौर पर एंट्री लेते हैं। टारगेट कैलकुलेशन। flagpole की लंबाई एक सौ रुपये थी, दो सौ रुपये से तीन सौ रुपये तक। ब्रेकआउट के बाद प्राइस की वृद्धि की संभावना भी एक सौ रुपये की होती है।
यदि प्राइस दो सौ पचासी रुपये पर ब्रेकआउट करती है तो संभावित टारगेट प्राइस दो सौ पचासी रुपये प्लस एक सौ रुपये तीन सौ पचासी रुपये होगा। Stop loss placement stop loss flag के निचले हिस्से के नीचे रखा जा सकता है, मान लीजिए दो सौ पैंसठ रुपये। यह सुनिश्चित करता है कि यदि प्राइस Flag की सीमा के नीचे जाती है तो ट्रेडर का नुकसान सीमित रहेगा। समरी flagpole दो सौ रुपये से तीन सौ रुपये तक की तेजी। Flag तीन सौ रुपये से दो सौ सत्तर रुपये के बीच कंसोलिडेशन। ब्रेकआउट दो सौ पचासी रुपये पर। टारगेट तीन सौ पचासी रुपये, ब्रेकआउट पॉइंट प्लस flagpole की लंबाई। स्टॉप लॉस दो सौ पैंसठ रुपये, Flag के निचले हिस्से के नीचे। Bullish flag chart pattern विभिन्न ट्रेडिंग शैलियों के लिए उपयुक्त हो सकता है और इसका उपयोग विभिन्न समय फ्रेम्स पर किया जा सकता है। आइए देखें कि यह pattern intraday, swing trading, short term और लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग में कैसे काम कर सकता है। इंट्राडे ट्रेडिंग टाइम फ्रेम 15 मिनट या 30 मिनट का चार्ट। ड्यूरेशन इंट्राडे ट्रेडिंग में Bullish Flag pattern आमतौर पर कुछ घंटे से लेकर एक दो दिनों के भीतर बनता है। वॉल्यूम वॉल्यूम के उतार चढ़ाव को नज़र में रखते हुए ब्रेकआउट के समय वॉल्यूम की वृद्धि पर ध्यान दें। यूसेज इस पैटर्न को इंट्राडे ट्रेडर के लिए उपयोगी बनाया जा सकता है जब प्राइस तेजी से बढ़ती है और दिन के भीतर बड़े मूव्स होते हैं। एग्जाम्पल एक स्टॉक जो सुबह के समय तेजी से बढ़ता है और फिर दिन भर एक कंसोलिडेशन चरण से गुजरता है, ब्रेकआउट के समय पर ट्रेडर अपनी एंट्री ले सकते हैं। Swing trading time frame daily chart. Duration swing trading में Bullish Flag pattern आमतौर पर एक से दो हफ्तों के भीतर बनता है। वॉल्यूम डेली चार्ट पर वॉल्यूम के ट्रेंड्स पर ध्यान दें। ब्रेकआउट के समय वॉल्यूम की पुष्टि महत्वपूर्ण है। यूसेज स्विंग ट्रेडर पैटर्न को पहचान कर कुछ हफ्तों के लिए ट्रेड ले सकते हैं। यह ट्रेंड के जारी रहने की संभावना को संकेत करता है। एग्जाम्पल यदि स्टॉक ने पिछले एक हफ्ते में एक अच्छा अपट्रेंड दिखाया है और फिर कंसोलिडेट करता है तो स्विंग ट्रेडर ब्रेकआउट के बाद अपनी एंट्री ले सकते हैं। Short term trading time frame daily chart या चार घंटे का chart. Duration short term trading में Bullish Flag pattern कुछ दिनों से लेकर एक हफ्ते तक बन सकता है। वॉल्यूम ब्रेकआउट के समय वॉल्यूम की वृद्धि की पुष्टि करें। यूसेज शॉर्ट टर्म ट्रेडर कुछ दिनों के लिए ट्रेड को होल्ड कर सकते हैं और वॉल्यूम के आधार पर प्राइस के मूव्स की दिशा को पकड़ सकते हैं। एग्जाम्पल स्टॉक ने तीन दिनों के लिए एक तेजी से बढ़त दिखाया और फिर कुछ दिनों के लिए कंसोलिडेट किया। शॉर्ट टर्म ट्रेडर ब्रेकआउट के बाद ट्रेड ले सकते हैं।
Long term trading. Time frame, weekly chart या मासिक चार्ट। कैरेक्टरिस्टिक्स। ड्यूरेशन, लंबी अवधि के ट्रेडिंग में Bullish Flag pattern कई हफ्तों से लेकर कुछ महीनों तक बन सकता है। वॉल्यूम, वीकली या मासिक चार्ट पर वॉल्यूम की प्रवृत्ति को समझें। लंबी अवधि के ट्रेंड्स की पुष्टि के लिए वॉल्यूम महत्वपूर्ण होता है। यूसेज, लंबी अवधि के निवेशक पैटर्न को पहचान कर लंबे समय के लिए निवेश कर सकते हैं जब प्राइस मजबूत ट्रेंड दिखाती है। एग्जाम्पल, यदि स्टॉक ने महीनों में एक बड़ा अपट्रेंड दिखाया और फिर कंसोलिडेट हुआ, तो निवेशक लंबे समय तक इस पैटर्न को उपयोग में ला सकते हैं। इन समरी, इंट्राडे ट्रेडिंग, 15 मिनट या 30 मिनट का चार्ट, तेजी से मूव्स पर ध्यान दें। आपकी ट्रेडिंग शैली और समय की अवधि के आधार पर आप उपयुक्त समय फ्रेम चुन सकते हैं जो आपके ट्रेडिंग दृष्टिकोण के साथ मेल खाता है। इंट्राडे ट्रेडिंग, 15 मिनट या 30 मिनट का चार्ट, तेजी से मूव्स पर ध्यान दें। स्विंग ट्रेडिंग, डेली चार्ट, एक से दो हफ्तों के लिए trade. Short term trading, daily या चार घंटे का चार्ट, कुछ दिनों से लेकर एक हफ्ते तक। लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग, वीकली या मासिक चार्ट, कई हफ्तों से लेकर महीनों तक। आपकी ट्रेडिंग शैली और समय की अवधि के आधार पर आप उपयुक्त समय फ्रेम चुन सकते हैं जो आपके ट्रेडिंग दृष्टिकोण के साथ मेल खाता है।